नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं, ग्रहण के दौरान खाने के सामान में क्यों डाला जाता है तुलसी का पत्ता। कभी आपके दिमाग में आया है ये सवाल? अगर आप जानने के इच्छुक हैं तो हमारे वीडियो को लास्ट तक अवश्य देखें। सूर्य ग्रहण इस साल दिवाली के अगले दिन यानी 25 अक्टूबर को पड़ रहा है। ग्रहण शुरू होने से 12 घंटे पहले सूतक लग जाता है। सूतक काल के दौरान प्रकृति अत्यधिक संवेदनशील अवस्था में होती है। ऐसे में वातावरण में मौजूद चीज़ें नकारात्मक असर छोड़ती है। इसे दूषित काल माना जाता है। सूतक काल शुरू होने से लेकर ग्रहण समाप्त होने तक के समय में खाने पीने और खाना बनाने की मनाही होती है। इस बीच खाने पीने की सभी चीज़ों को सुरक्षित रखने के लिए तुलसी का पत्ता डाल दिया जाता है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर सूतक काल में तुलसी के पत्ते का ही इस्तेमाल क्यों किया जाता है? आज हम अपने वीडियो में बताएंगे आपको पूर्ण विस्तार से। अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक अवश्य देखें। जानिए क्या है वजह। प्यारे दोस्तों, ज्योतिषाचार्य के मतानुसार धार्मिक मान्यता है कि जिन चीज़ों में तुलसी का पत्ता पड़ जाता है उन चीज़ों में किसी भी तरह का नकारात्मक प्रभाव नहीं होता। इसकी वजह से धार्मिक रूप से तुलसी को दोषों का नाश करने वाला माना गया है। इसलिए जिस चीज़ में तुलसी का एक भी पत्ता मौजूद हो वो चीज़ अशुद्ध नहीं हो सकती। इसके अलावा अगर वैज्ञानिक दृष्टिकोण की बात करें तो तुलसी के पत्ते में पारा और ऑर्गेनिक गुण मौजूद होते हैं जो वातावरण में मौजूद नकारात्मक किरणों से चीज़ों को दूषित नहीं होने देते। इसलिए सूतक काल और ग्रहण काल के नकारात्मक प्रभाव से बचाने के लिए खाने पीने की चीज़ों में तुलसी का पत्ता डाला जाता है। प्यारे दोस्तों, ज्योतिषाचार्य के मतानुसार तुलसी का पत्ता सूतक शुरू होने से पहले ही डाल देना चाहिए और सामान को ढककर रख देना चाहिए। इस बार सूर्य ग्रहण के दौरान भारत में सूतक सुबह चार बजकर बाईस मिनट से लग जाएगा। ऐसे में आप रात में ही सामान में तुलसी का पत्ता डाल सकते हैं। एक दिन पहले ही तोड़कर रख लें तुलसी। ज्योतिषाचार्य के अनुसार तुलसी के पत्ते को सूतक काल से पहले ही तोड़ लेना चाहिए। सूतक मंगलवार की सुबह से शुरू होगा। ऐसे में आप तुलसी के पत्तों को सोमवार की सुबह ही स्नान करने के बाद तोड़कर रख लें। शाम के समय अमावस्या तिथि शुरू हो जाएगी। ऐसे में सोमवार की शाम को भूलकर भी तुलसी के पत्ते न तोड़ें। इस दिन तुलसी तोड़ना वर्जित माना गया है। सूर्य ग्रहण के समय सूर्य के मंत्रों का जाप कर सकते हैं। इसके अलावा नकारात्मक ऊर्जा से बचने के लिए गायत्री मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। मान्यताओं के अनुसार ग्रहण के समय कोई चीज काटनी या फिर छीलनी नहीं चाहिए, इसलिए ग्रहण के समय कैंची, सुई आदि का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। सूर्य ग्रहण और दिवाली के दौरान क्या करें? इस दौरान एकादशी से पहले ही तोड़कर रखे गए तुलसी के पत्तों का उपयोग खाने और पूजा में करें। जहाँ सूर्य ग्रहण का सूतक काल मान्य है वहाँ नियमों का पालन करें। ग्रहण के पश्चात ही भोजन पानी ग्रहण करें।
ग्रहण के बाद स्नान दान करें। diwali के दिन दरवाजे पर हल्दी के जल का छिड़काव करें। diwali के दिन घर के अंदर रंगोली बनाएं। diwali के दिन किचन में दीपक जलाया जाता है। लक्ष्मी पूजा के बाद काजल लगाएं। Suryrgrahan और diwali के दौरान क्या ना करें। ग्रहण को खुली आंखों से ना देखें। ग्रहण के दौरान अग्निकर्म, स्नान और पूजा ना करें। diwali पर तामसिक चीज़ों का सेवन और नशा ना करें। diwali पर गंदगी फैलाना या कचरा फैलाने का कार्य ना करें। diwali की शाम को घर में झाड़ू ना लगाएं। diwali के दिन दरवाजे पर जूते चप्पल ना रखें। किचन में जूठे बर्तन नहीं छोड़ें। diwali के दिन कुछ भी उधार ना दें। काली मसूर दाल, काली उड़द और काले रंग की चीज़ों का सेवन ना करें। diwali के दिन किसी भी प्रकार की कोई खरीदारी ना करें। diwali के दिन जुआ ना खेलें, इससे माता लक्ष्मी रुष्ट हो जाती है।
प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप हमें लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और साथ ही कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आप आने वाले वीडियो में क्या देखना चाहते हैं।